तो दोस्त आज ऐसा काम दिखाएंगे ज़िंदगी भर आपको याद रहेगा। देखिए पिछले जो वीडियो देखा था आपने, तो आज उसी का काम करेंगे। पिछले वीडियो में आपने देखा था ये इंजन में कौन-कौन सा प्रॉब्लम है, वही प्रॉब्लम आज सॉल्व करेंगे और स्टार्ट करेंगे। देखिए ये हेड फिटिंग है, ऐसे स्थिति में हेड वाल्व का काम नहीं किया जाता है, लेकिन ये इसको काम करेंगे और आपको दिखाएंगे ऐसे स्थिति में कैसे काम किया जाता है। ये हेड खोलेंगे तो बहुत आसानी हो जाएगा ये काम करने के लिए, लेकिन हेड खोलेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। और ऐसे स्थिति में वाल्व का काम करेंगे। वाल्व का काम क्या है, देखिए इसका जो लॉक है और स्प्रिंग है ये खुला हुआ था, हम लोग फिटिंग करेंगे आज। तो पहले सबसे पहले ये पिस्टन टॉप में लेना होगा और देखना होगा ये वाल्व पिस्टन के सर पे टच हो रहा है कि नहीं। देखिए यहाँ टच हो रहा है तो यहाँ रखेंगे हम लोग, फ्लाई व्हील नहीं घुमाएंगे, पिस्टन ऐसे जगह में रखना होगा। इसके बाद स्प्रिंग और वाल्व कैप यहाँ फिटिंग कर देंगे। देखिए गलती से ये वाल्व अंदर चला गया तो ये हेड मुझे खोलना ही होगा, क्योंकि ये अंदर चला गया तो ये निकालने का दूसरा कोई तरीका नहीं है। तो चलिए यहाँ देखते हैं यहाँ कौन-कौन सा चीज़ हम लोग फिटिंग करेंगे। ये है नया वाल्व कैप और ये है पुराना वाला है और ये है वाल्व स्प्रिंग। ये चीज़ हम लोग फिटिंग करेंगे तो हेड का काम पूरा हो जाएगा। देखिए ये जो वाल्व कैप है इसको फिटिंग करना ही प्रॉब्लम होगा। और ये है लॉक, ये देखिए ये टूटा हुआ है, इसके बदले में काका एक लॉक लेके आया है, मैं दुकान में नहीं गया, लगता है ये बड़ा हो जाएगा। तो पहले देख, देखते हैं ये लॉक फिटिंग होगा कि नहीं। देखिए ये ढीला हो रहा है, तो काका ने दुकान में गया था, मैं नहीं गया, तो वो टूटा हुआ लॉक के बदले में ये लेके आया, लेकिन देखिए यहाँ ये ढीला हो रहा है तो ये नहीं चलेगा। मेरा गैरेज से मैं एक लॉक लेके आया हूँ। ये देखिए साइफिंग वाला जो टैपिड है वो टैपिड का लॉक है, तो ये लॉक वहाँ फिटिंग करेंगे तो देखेंगे ये सही तरह फिटिंग होगा कि नहीं। तो चलिए ये स्प्रिंग को फिटिंग करते हैं। देखिए भाई, मेरा बांग्ला में एक कहावत है, विद्या চেয়ে बुद्धि बड़ो, यदि बुद्धि खटाते पारो। तो हम लोग ऐसे तरीका अपनाएंगे, बहुत आसानी में ये फिटिंग हो जाएगा और ज़बरदस्ती भी नहीं करना होगा। तो चलिए मेरा दिमाग को इस्तेमाल करते हैं और फिटिंग करते हैं, देखते रहिए। जोनी।
पकड़ के रखा है। ये देखिए साइज में ये छोटा हो गया। अभी ये फिटिंग करेंगे तो बहुत आसानी हो जाएगा। अभी इसको नाप के देखना होगा छोटा है या बड़ा। अभी चलिए देखते हैं नाप के। ये देखिए वेल्व है, इसके साइड में रखना होगा। ये देखिए कितना छोटा हो गई। तो ज़बरदस्ती वहाँ की थी, लेकिन यहाँ देखिए बहुत आसानी से ये फिटिंग हो जाएगा। अभी इसके ऊपर कैप चढ़ा देंगे तो ये एकदम बिल्कुल फिट हो जाएगा। तो मैं कैप कैसे फिटिंग करेंगे देखिए, यहाँ जो तार जो बांधा हुआ है ये दोनों साइड में रखेंगे, खुलने में आसानी हो जाएगा। तो चलिए कैप अभी फिटिंग करते हैं। ये टॉप में लेके आना होगा जितना हो सके। आप तो पिछले वीडियो में देखा है ये वेल्व के वजह से स्टार्ट नहीं हुआ। बहुत कोशिश की लेकिन फिर भी स्टार्ट नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ जो वेल्व कैप फिटिंग हुआ था पुराना वाला वो बैठ गया था, इसलिए स्प्रिंग एकदम लूज हो गई थी और कंप्रेसर एकदम वीक हो गई, इसलिए स्टार्ट नहीं हुआ। तो ये वेल्व कैप जब बैठ जाता है ना तो ऐसे सिचुएशन आता है, तो इसलिए ये चेंज करना पड़ता है। देखिए एक वेल्व कैप की वजह से कौन सा कौन कौन सा प्रॉब्लम आते हैं। देखिए पहले तो कंप्रेसर वीक हो, वीक हो जाएगा, और दूसरा स्टार्टिंग नहीं होगा, लोड नहीं ले पाएगा और काला काला धुआं आएगा।
ব্যাস, এই যে কমপ্লিট হয়ে গেল। খুব সুন্দরভাবে হয়ে গেছে। तो फिटिंग तो हो गए, अभी कंप्रेसर कितना है ये देखना होगा, ये कंप्रेसर पकड़ रहा है कि नहीं। हाँ, कंप्रेसर ले रहा है तो ये स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए टैपिट को फिटिंग करते हैं। पहले ये टैपिट में लॉक फिटिंग करना होगा। देखिए ये टूटा हुआ लॉक, तो बड़ा लॉक लेके आया है लेकिन वो नहीं चलेगा। तो ये साइफिंग वाला जो टैपिट का लॉक है, कोशिश करते हैं इसमें फिटिंग होगा या नहीं, ये देखना होगा। तो पहले देखना होगा इसका ग्रुप में ये बैठेगा या नहीं, या तो फिर ये देखिए ये इसका जो सेप्ट है ये सेप्ट साइज में छोटा होगा। ये देखिए यहाँ कितना आया आया है और इतना देखिए ये जगह बहुत कम होता है। ये पतली वाला लॉक में ये सही जगह है, लेकिन वो जो साइफिंग वाला जो लॉक होता है ना, ये लॉक यहाँ जगह लेता है ज़्यादा, इसलिए यहाँ फिटिंग नहीं होता है। देखिए यह लगता है जगह नहीं पाएगा। तो चलिए पहले फिटिंग कर, करके देखते हैं। थोड़ा फिर कपड़ा फिटिंग करके देखते हैं। हाँ हो गई, ये देखिए फिटिंग तो हो गई। अभी देखना होगा ये घुमा के सही तरह ये घूम रहा है कि नहीं और सही तरह ये बैठा कि नहीं, अभी देखना होगा। हाँ घूम रहा है तो ग्रुप में चला गया। ये देखिए सही तरह बैठ गया, लेकिन प्रॉब्लम एक होगा, आ, उस साइड में जगह कम हो जाएगा तो वो दूसरा जो लॉक है वो फिटिंग नहीं होगा। तो चलिए देखते हैं। हाँ लगता है हो जाएगा। हाँ देखिए जो गैप है उसके अंदर चला जाएगा। हाँ बस ये चला जाएगा। तो चलिए इसको फिटिंग कर देते हैं।
देखिए ये जो लॉक टूट गया था इसलिए ये टैपिड साइड हो गई और वेल्व के ऊपर सही तरह नहीं बैठा था, इसलिए स्टार्ट भी नहीं हुआ। तो ये भी एक प्रॉब्लम था। और दूसरा प्रॉब्लम है उसका जो वो जो टैप टैपिट का जो बोल्ट है वो बोल्ट तो एक टूट गया, इसलिए स्टार्टिंग भी नहीं हुआ था। तो अभी चलिए ये पुश रॉड को फिटिंग कर देते हैं। हाँ, टैपिट के अंदर चला गया, अभी दूसरा भी देना होगा। हाँ, बस चला गया। अभी ये टैपिट को फिटिंग करेंगे। तो देखिए यहाँ एक स्टैक है और दूसरा ये नया दे देंगे। तो देखिए ये पहले कट गया था इसलिए स्टार्टिंग भी प्रॉब्लम आया, तो इसको पहले फिटिंग करना होगा। तो चलिए फिटिंग कर देते हैं। यहाँ तो नहीं जाएगा। काका थोड़ा ब्रेक दबाओ, ब्रेक थोड़ा दबाना होगा तभी ये अंदर जाएगा। हाँ बस चला गया। हाँ छोड़ दो। देखिए पुराना जो इंजन होता है ये VST और मित्सुबिशी, ये पुराना हो जाएगा तो ये कॉमन प्रॉब्लम आ जाएगा, क्योंकि हर इंजन में देखा जाता है ये टैपिट का बोल्ट या तो फिर वेल्व ये टूट जाता है बार बार। तो क्यों होता है ये फुल डिस्कस करेंगे, साथ में रहिए। देखिए वन सिलेंडर या तो फिर ये power tiller, जितना भी power tiller आपने देखा है, टोटल power tiller का इंजन एक तरफ और दूसरा तरफ ये VST वाला और मित्सुबिशी वाला, क्योंकि देखिए इसका थोड़ा उम्र ज़्यादा हो जाएगा तो इसका टाइमिंग में प्रॉब्लम आ जाते हैं। तो टाइमिंग में प्रॉब्लम आने के बाद ही ये वेल्व और रॉकर बोल्ट काटना शुरू हो जाते हैं। तो हम लोग ये टैपिट क्लियरेंस एडजस्ट जब करेंगे तब ये एक चीज़ के ऊपर ध्यान देना होगा। तो देखिए ये टाइमिंग सही है कि नहीं ये तो पहले पता करना होगा। तो मैं तो ये इंजन में पहले बार काम कर रहा हूँ, तो मुझे कैसे पता चलेगा इसका टाइमिंग सही है कि नहीं। तो सबसे पहले मुझे ये पिस्टन टॉप में लेके आना होगा और ये टैपिट के ऊपर ध्यान देना होगा। तो जब टॉप में आएगा ये देखिए ये जो वेल्व ये दोनों अप डाउन कर रहा है ना, यहाँ टॉप में है पिस्टन। तो और फ्लाई व्हील में जो मोबिल लगा हुआ है देखिए ये मार्किंग मार्किंग वाला जगह कौन कौन सा पोजीशन में है ये देखना होगा। फिर ये फ्लाई व्हील पीछे की तरफ और एक पक घुमा के फिर से वही जगह पे लेके आना होगा, तभी ये पिस्टन टॉप में चले आएगा और उसी जगह में ये टैपिट क्लियरेंस एडजस्ट करना होगा। और ये टैपिट क्लियरेंस आप सही तरह नहीं कर पाओगे तो वेल्व जल्दी से कट जाएगा या तो फिर रॉकर जो बोल्ट है वो बोल्ट भी कट जाएगा। तो ये दोनों चीज़ बार बार क्यों काटता है ये देखिए, ये इंजन उम्र ज़्यादा हो जाएगा तो थोड़ा थोड़ा प्रॉब्लम बढ़ते ही जाएगा। देखिए Vst छोड़कर दूसरा जो जो कंपनी का इंजन हम लोग देखते हैं, देखिए किसी के पास भी ये डायरेक्ट कैमशाफ्ट बॉडी के ऊपर घूमता नहीं, क्योंकि वहाँ एक बियरिंग या तो फिर बूश लगा रहता है। थोड़ा प्रॉब्लम होगा, बियरिंग या तो फिर बूश चेंज कर दोगे तो वो जगह नया हो जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं आएगा। लेकिन ये Vst और मित्सुबिशी का जो सिस्टम है, ये सिस्टम थोड़ा अलग है, डायरेक्ट बॉडी के ऊपर चढ़ता है और घूमता है, इसलिए बॉडी ढीला होने के कारण में ये प्रॉब्लम आ जाते हैं। तो वो प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना होगा, वो बॉडी को चेंज करना होगा। देखिए एक बॉडी तो बहुत भाव है, तो ये बॉडी चेंज ना करके हम लोग क्या करते हैं, दूसरा रास्ता अपनाते हैं। तो दूसरा रास्ता क्या है, देखिए इंजन में जो जो पेनियम है, पेनियम में जो मार्किंग रहता है वो मार्किंग में थोड़ा बदलाव लेके आते हैं, थोड़ा एडवांस कर देते हैं, फिर से ये इंजन दोबारा चालू कर देते हैं। तो हम लोग एडवांस जब करेंगे तो उसी टाइम में ये टैपिड क्लियरेंस थोड़ा अलग करना होगा और सही टाइमिंग में ये टैपिड क्लियरेंस अलग करना होगा। तो आप ऐसे सिचुएशन में आप सही तरह एडजस्ट नहीं कर पाओगे तो ये बार बार वेल्व या तो फिर रॉकर बोल्ट दोनों में से एक लगातार कटते रहेगा। तो सही तरह टाइमिंग करोगे तो ये सही तरह चलेगा। ये टाइमिंग सही तरह नहीं होगा तो ये वेल्व पिस्टन के सर के ऊपर टक्कर आएगा और बार बार ये दोनों में से एक ये प्रॉब्लम आते ही रहेगा। तो ये टाइमिंग करने के लिए आपको बहुत अच्छी तरह ध्यान देना होगा और सही तरह टाइमिंग करना होगा, तभी ये इंजन चलेगा। तो ये इंजन तो पहले बार मैं काम कर रहा हूँ, इससे पहले दूसरा मिस्त्री ने काम किया था, तो ये इसका टाइमिंग क्या है मुझे पता नहीं। तो ये टाइमिंग सही है कि गलत है तो पता करने जाऊँ तो ये टाइमिंग कवर जो है उसको खोलना होगा, या तो फिर स्टार्ट करने के बाद जो साउंड आएगा वो साउंड में पता चलेगा ये इसका टाइमिंग एडवांस है या तो फिर ओरिजिनल टाइमिंग है। तो मुझे ये तो टैपिड क्लियरेंस एडजस्टमेंट हो गई, तो अभी इसको ये कवर फिटिंग करना होगा। इसके बाद हम लोग फिटिंग ये स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करने के बाद ये मुझे पता चलेगा। तो सबसे पहले ये घुमा के, फ्लाईव्हील घुमा के देखना होगा ये पिस्टन के टॉप में ये टच हो रहा है कि नहीं। देखिए यह तो टच नहीं हो रहा है, तो कंप्रेसर भी बहुत अच्छा ले रहा है। तो अभी मेरा आगे एक रास्ता है, स्टार्ट स्टार्ट करने के बाद ही पता चलेगा इसका टाइमिंग एडजस्ट कैसा है। तो सबसे पहले टपिट कवर को हम लोग फिटिंग करेंगे, उसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो ये छोटा कवर भी यहाँ फिटिंग करना होगा।
चलिए फिटिंग कर देते हैं। तो अभी ये इंजन का काम मैं पूरा कंप्लीट कर लिया। देखिए कितना पुराना इंजन है, लगता है इसका टाइमिंग सही नहीं है। तो स्टार्ट करने के बाद ही पता चलेगा, तो कोई प्रॉब्लम आएगा तो फिर से खोलना पड़ेगा मुझे। तो चलिए अभी स्टार्ट देते हैं।
তো চলুন এবার আমরা স্টার্ট দিই।
ये इंजन चालू तो किया है, लेकिन इसका एलिमेंट और डिलीवरी वाल्व ये दोनों ख़राब है, लेकिन नोज़ल सही है। ये इंजन सही तरह चलाने में ये एलिमेंट और डिलीवरी वाल्व इमीडिएटली चेंज करना होगा, ठीक है।